पवित्र शास्त्र नीती वचन अध्याय दस सुलैमान के नीती वचन बुद्धिमान पुत्र से पिता आनन्दित होता है परंतु मूर्ख पुत्र के कारण माता उदास रहती है दुष्टों के रखे हुए धन से लाब नहीं होता परंतु धर्म के कारण मृत्यू से बचाव होता है धर्मी को यहोवा भुका मरने नहीं दिता परंतु दुष्टों की अभिलाशा वो पूरी होने नहीं दिता जो काम में धिलाई करता है वो निर्धन हो जाता है परंतु कामकाजू लोग अपने हातों के द्वारा धनी होते हैं जो बेटा धूपकाल में बटोरता है वो बुद्धी से काम करने वाला है परंतु जो बेटा कठनी के समय भारी नींद में पड़ा रहता है वो लज्जा का कारण होता है धर्मी पर बहुत से आशिरवाद होते हैं परंतु उपद्रव दुष्टों का मो च्छा लेता है धर्मी को स्मरण करके लोग आशिरवाद देते हैं परंतु दुष्टों का नाम मिट जाता है जो मुधिमान है वो आज्याओं को स्विकार करता है परंतु जो बकवादी और मूड है वो पच्छाड खाता है जो खराई से चलता है वो निडर चलता है परंतु जो टेड़ी चाल चलता है उसकी चाल प्रकट हो जाती है जो नैन से सैन करता है उससे औरों को दुख मिलता है और जो बकवादी और मूड है वो पचाड खाता है धर्मी का मूँ तो जीवन का सोता है परंतु उपद्रव दुष्टों का मूँ चा लेता है बैर से तो जगड़े उत्पन होते है परंतु प्रेम से सब अपराद धंप जाते है समझवालों के वचनों में बुद्धी पाई जाती है परंतु निर्बुद्धी की पीठ के लिए कोड़ा है बुद्धिमान लोग ज्यान को रक छोडते है परंतु मूड के बोलने से विनाश निकट आता है धनी का दन उसका द्रिड नगर है परंतु कंगाल लोग निर्धन होने के कारण विनाश होते है धर्मी का परिश्रम जीवन के लिए होता है परंतु दुष्ट के लाब से पाप होता है जो शिक्षा पर चलता वो जीवन के मार्ग पर है परंतु जो डांट से मूँ मोडता वो भटकता है जो बैर को छिपा रखता है वो जूट बोलता है और जो अपवाद फैलाता है वो मूर्ख है जहां बहुत बातें होती हैं वहां अपराध भी होता है परन्तु जो अपने मूँ को बंद रखता है वो बुद्धी से काम करता है धर्मी के वचन तो उत्तम चांदी हैं परंतु दुष्टों का मन बहुत हलका होता है धर्मी के वचनों से बहुतों का पालन पोशन होता है परंतु मूढ लोग निर्बुद्धी होने के कारण मर जाते हैं धन यहोवा की आशिश ही से मिलता है और वो उसके साथ दुख नहीं मिलाता मुर्ख तो महापाप करना हसी की बात जान पड़ती हैं परंतु समझवाले पुरुष में बुधी रहती हैं दुष्ट जन जिस विपत्ती से डरता है वो उस पर आ पड़ती हैं परंतु धर्मियों की लालसा पूरी होती हैं बवंडर निकल जाते ही दुष्ट जन लोप हो जाता है परंतु धर्मी सदा लोस्थिर हैं जैसे दांत को सिरका और आँख को धुआ वैसे आलसी उनको लगता है जो उसको कहीं भेजते हैं यहोवा के भै मानने से आयू बढ़ती हैं परंतु धुष्टों का जीवन थोड़े ही दिनों का होता है धर्मियों को आशा रखने में आनंद मिलता है परंतु धुष्टों की आशा तूट जाती हैं यहोवा खरे मनुष्व का गड़ ठहरता है परंतु अनर्थ कारियों का विनाश होता है धर्मी सदा अटल रहेगा परंतु दुष्ट पृत्वी पर बसने न पाएंगी धर्मी के मुँ से बुधी टपकती हैं पर उलट फेर की बात कहने वाले की जीव काटी जाएगी धर्मी ग्रहन योग्य बात समझ कर बोलता है परंतु दुष्टों के मुँ से उलट फेर की बातें निकलती हैं पर उलट फेर की बातें पाएंगी अर्मी के बातें पिसन आया